नमस्ते। यहाँ पर बवासीर बहुत ही कठिन बीमारी है। जैसे मंदाग्नि हो गया तो कॉन्स्टिपेशन रहता है, तो भी कॉन्स्टिपेशन वाले को बाद में बवासीर मूल व्याध जो बोलते हैं जैसे वो होती है। उसके अनेक प्रकार है। जैसे खाली एक थोड़े ऊपर है चिरे जैसे ऐसे आएंगे और वहाँ से खून निकलेगा कभी, और नहीं तो फिर ऐसे अंदर ग्रोथ हो जाएगी, अलग-अलग प्रकार। लेकिन जो रक्त जिससे खून जिससे गिरता है, ऐसे जो बवासीर होते हैं ना, उसके लिए ये आपको एक इलाज बताते हैं, घरेलू इलाज है। पहला इलाज क्या है और आसान, कि ये मुलेठी का चूर्ण है, वो एक चम्मच मुलेठी का चूर्ण, चूर्ण जो है वो लेना और वो रात को पानी के साथ पी जाने का, बस ये एक अ-, अच्छा और आसान तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, ये जो है ब-, ये नाग केशर बोलते हैं इसको, केशर ही है लेकिन नाग केशर है। इसमें मिलना मुश्किल है ज़रा देख के, और इसको बोलना कि नहीं प्योर ही चाहिए, झूठ निकलेगा तो मैं वापस लाऊंगी और लाऊंगा लैबोरेटरी में, जैसे बताया हम लोग दिखाएंगे तो वो शायद उसके पास होगा तो देगा, महंगा रहता है इसलिए वो क्या है एक बनावटी ऐसे ही दिखता है, वो दे देते हैं चूरा। तो ये ब-, ये जो है वो है अक्सर एकदम सब तरह की बवासीर या आग होती हो पेट में, जलन होती है, पित्त जिनका ज़्यादा होता है, बहुत मिर्ची खाने से भी ऐसे कभी-कभी शुरू हो जाती है, तो इनके लिए ये बहुत ही बढ़िया है। इसका इतना ऐसे चूर्ण लेना है और ये जो है वो ले करके एक ग्राम जैसे लिया है, और इसके अंदर ये मिश्री जो है वो मिश्री और ये है मक्खन। तो ये क्या किया अभी, तो पहले मैं यहाँ इधर एक मिश्री ले ली, फिर ज़्यादा इसके अंदर ये थोड़ा मक्खन डाल दिया। एक आपको बताऊं, नहीं मिलेगा ना तो मक्खन और मिश्री खाने से भी बवासीर में लाभ होता है, ये ध्यान में रखिए। ऐसे नहीं है कि दवा नहीं मिली, दवा नहीं मिली तो सफ़र होना। और अभी ये करके इसको ठीक ढंग से हम मिलाएंगे और ये खा जाएंगे, खाने में भी मज़ा आती है और है। तो ये, अ, जो है दवा वो नाग केशर मिलेगा तो अच्छा है, नहीं तो आप मक्खन मिश्री खाए। मक्खन मिश्री से वीर्य भी बढ़ता है सबका, और ये ताकत भी बढ़ती है। ये बहुत ही अच्छी एक वस्तु है, तो ये आप ज़रूर लीजिए और ये डाल के लेंगे तो ये बवासीर में काम आएगी। अब वहाँ जहाँ लोकल आग होती है, खून आता है, जख्म जैसा है, थोड़ी वुंड है अंदर, तो ये जो है शतधौत घृत, ये जो घी है वो एक सौ बार इसको पानी से धोया है, इसके संस्कार बोलते हैं। इसको पानी में पीस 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 पर इसका फोम बन गया तो पानी निकाल दिया, दूसरे दिन आए तो फिर शुरू किया, ऐसे सौ दिन लग जाएंगे।
क्वांटिटी के ऊपर है, लेकिन ये सौ बार इसके पानी का ये संस्कार करके ये बना है शतधौत घृत, और वो वहाँ लगा देना सुबह शाम स्नान के बाद और रात को लगा सकते हैं। और ये है कंडी गोबर की, ऐसे आजकल इंटरनेट पर भी ऑर्डर कर के ले सकते हो। ये है, इसको थोड़ा सा घी डालना इसके ऊपर, और घी डाल के इसमें जलाना उसको, तो ज़रा क्या जलने में आसानी हो जाती है। और घी और कंडी जब जलती है तो मानो कि आपको ये धूप नहीं मिला, ये जो राड़ है नहीं मिली, तो इसका भी धुआं लेने से बवासीर में बहुत फ़ायदा होता है, गोबर की कंडी जलाने से और घी के साथ। तो ये इस तरह से या जलने लगेगा तो ये कंडी के ऊपर अब ये जो धूप है इसे डालना है। और अभी क्या करना है, जो अपनी ऐसे बुनाई करते हैं ना, चाहे सीट की, ऐसी कुर्सी चाहिए, तो नीचे आप ये रख दीजिए और ऊपर बैठ जाइए। बाद में एक तुआल या कोई ब्लैंकेट ले लीजिए कि धुआं इधर उधर न जाए और नीचे से धुआं लगना चाहिए, तो ये धुआं लग जाएगा। तो या तो ऐसे पट्टी पट्टी की होगी तो भी धुआं नीचे से आता है। कुर्सी ऐसे छोटी सी फोल्डिंग कुर्सी ले लेना, और ये लगाने से बवासीर में बहुत राहत मिलेगी। और जैसे कभी-कभी जोर करना पड़ता है तो बाहर भी थोड़ा सा गुदा आ जाती है और वहाँ पर बहुत तकलीफ होती है, ये एकदम आसान करेगी। ये सब हो गए घरेलू इलाज। इसमें भी मानो कि आपके पास ये कुर्सी नहीं है तो खड़े खड़े जरा सा संभालना पड़ता है, ऐसे आग कुछ नहीं लगी क्योंकि इतना कोई जलने वाला है नहीं, और ये धूप जो है वो धुआं ही करेगा, और खड़े रह जाइए तो भी चलेगा। बाद में थोड़ा सा ऐसे ब्लैंकेट पकड़ के खड़े हो जाना और इसमें खड़े खड़े, कभी कभी क्या है बैठने में भी तकलीफ होती है ना बवासीर वाले को। और ये सब घरेलू है, लेकिन ये ऐसे संकुल ये जो है संतुलन डॉट इन पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से भी ले सकते हैं, ऐसे मार्केट में भी मिल जाएगा। तो ये चीज़ें आप कीजिए, बवासीर में शांति महसूस कीजिए और फिर आपका खान पान जो है उस पर भी आपको थोड़ी राहत मिल जाएगी। नमस्ते।